हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। और दोस्तों अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो उन्हें लाइक तो कीजिए कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका फिर से हमारे इस वीडियो में। दोस्तों आज हम आपके लेकर आए Zithrox 200 syrup का full review. ठीक है दोस्तों, तो बात की जाए सबसे पहले इसके ड्रग की, तो इसमें जो है Azithromycin 200 mg में प्रेजेंट है। ठीक है, बात की जाए इसके कंपनी की, तो इसे जो है MacLeod's pharmaceuticals बनाती है। और बात की जाए मेन इसके काम की, ये किस काम आता है, तो ये जो है एंटीबायोटिक है, यानी कि बहुत सारे जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहते हैं उनमें ये जो है काम का है। अब बात की जाए ये स्पेशल किसके लिए काम आएगा, तो ये बहुत सारे जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, ईयर में, नोज़ में, थ्रोट में, लंग्स में, स्किन में या आँखों में होते हैं, उनमें जो है काम आता है। कभी-कभी आपको सर्दी खांसी भी हो जाती है, कान दर्द करता है, तो उसमें भी जो है डॉक्टर ये सजेस्ट करता है। बेसिकली ये जो है सिरप फॉर्म में, तो जाहिर सी बात है ये बच्चों के लिए होगा। और 200 mg है तो ये 5-6 साल के ऊपर ही होगा, 5-6 साल से 10-12 साल तक। ठीक है, अब बात की जाए इसे कैसे लेना है, तो दोस्तों ये जो है रेडी मिक्स सिरप आता है, यानी कि इसमें कोई पाउडर या पानी नहीं आता है कि मिक्स करके इसको बनाना पड़ेगा। ये जो है पूरी की पूरी बॉटल जो है ऑलरेडी सिरप फॉर्म में ही आती है। ठीक है, तो इसे जो है बेसिकली डॉक्टर जो है एक घंटे या दो घंटे पहले खाने से पहले ही सजेस्ट करते हैं, लेकिन फिर भी आप अपने डॉक्टर को सजेस्ट किए बिना इसे ना ही ले तो अच्छा हो। क्यों? क्योंकि ये एंटीबायोटिक है। ठीक है, बात की जाए इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट की, तो वैसे तो बच्चों में कभी-कभी सूट ना हो तो उनसे वॉमिटिंग, नोजिया, स्टमक पेन और डायरिया तो होता ही है। और कभी-कभी वो पेट में आ, खाना नहीं पचता है या फिर ऐसी कभी-कभी प्रॉब्लम्स हो जाती है। तो अपने अगर आपको भी ऐसा कोई प्रॉब्लम्स दिखे तो अपने डॉक्टर को जो है ज़रूर कंसल्ट करें। ठीक है, और अगर आपको इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम्स हो, जैसे और कोई बीमारी हो, तो अपने डॉक्टर को दिखाए बिना इसे ऐसे ही ना ले। ठीक है, बात की जाए इसके प्राइस की, तो ये जो है दोस्तों आपको मेडिकल शॉप पे एटी सिक्स रुपीज़ का मिल जाएगा। ठीक है, और अगर आपको और भी ऐसे वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिए।